नमस्कार दोस्तों, आप सभी का साइन पे में स्वागत है। इस वीडियो में आपको बेसिक special tools के बारे में बताऊँगा जो कि motorcycle की REPAIR और मेंटेनेंस में यूज़ होते हैं। आपके पास में चाहे किसी भी ब्रांड की motorcycle या स्कूटर हो, सभी में जो ये special tools किसी न किसी पर्पज़ के लिए यूज़ होते ही हैं। तो सबसे पहले मैं इस tool के साथ में शुरुआत करता हूँ। इस tool को कहा जाता है मैग्नेट या flywheel holder. और जब भी हमें अपने मैग्नेट का जो बोल्ट रहता है, जो उसे टाइट करके रखता है crank shaft के साथ में, तो उसको जब भी हमें ओपन करना होता है तो इस होल्डर के साथ हम पहले उसे होल्ड करना पड़ता है ताकि वो रोटेट ना हो और हमें उसे जो वो आसानी से ओपन कर सकें। तो ये पर्टिकुलर tool जो है वो काफ़ी सारी motorcycles में यूज़ हो जाता है मैग्नेट को होल्ड करने के लिए। उसके बाद में आप देख सकते हैं ये यहाँ हमारा मैग्नेट को पुल करने के लिए, मैग्नेट या flywheel जिसे हम कहते हैं, उसे पुल बाहर निकालने के लिए, तो इसे magnet puller कहा जाता है। तो बेसिकली ये tool जो है वो काफ़ी सारी motorcycle में जो लग जाता है। जैसे ये मेरे पास एक pulsar 150 का है तो ये pulsar 180 में भी लग जाता है और भी कुछ एक वेरिएंट्स में ये यूज़ हो जाता है। तो ये ज़्यादातर तो ये आपको हर एक motorcycle या स्कूटर के अकॉर्डिंग जो वो अलग भी लेना पड़ सकता है। उसके बाद में ये एक आप देख सकते हैं clutch holder के नाम से इस tool को जाना जाता है। इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 6 पिन्स हैं लगी हुई और ये 5 पिन और 4 पिन वाला भी आता है। और ये भी आपको जो है वो अलग अलग motorcycle या स्कूटर के अकॉर्डिंग, स्कूटर में तो ये शायद यूज़ नहीं होता है, motorcycles में ही ज़्यादातर यूज़ होता है। और motorcycle के अकॉर्डिंग जो है वो आपको अलग अलग ये लेना पड़ सकता है। और ये भी tool जो है वो ज़्यादातर जैसे ये पर्टिकुलर 150, pulsar 150 का है तो ये pulsar 150 के अलावा भी और भी motorcycle में यूज़ हो जाता है। और उसके बाद में ये एक tool है, इसे हम कहते हैं clutch nut spanner. और ये जो है इसमें डबल साइडेड है क्योंकि इसमें एक, ये एक pulsar का है, pulsar ओल्ड मॉडल और pulsar न्यू मॉडल। तो ये भी अलग अलग motorcycles के अकॉर्डिंग ही आते हैं और कुछ एक motorcycle के ब्रांड या मॉडल में अलग अलग भी लगते हैं और सेम भी जो है वो लग जाता है। और इसे ऑपरेट करने के लिए आपको एक ये अलग से रॉड लेनी पड़ेगी, जो हम, जिसे हम कहते हैं अपना सॉकेट, socket bar कह सकते हैं इसे या socket holder कह सकते हैं। और ये एल शेप में होता है, इसलिए l shape socket holder कहा जाता है इसे। तो इसे लग जाता है ये इसमें। और उसके बाद में आप ये देख सकते हैं जो हमारे ज़्यादातर ये pulsar motorcycle में आप एक सीज़र गियर देखते हैं, जिसे हम बैलेंसर गियर भी कहते हैं, उसकी सेटिंग करने के लिए इस tool का यूज़ किया जाता है। और एक ये tool है जिससे हम अपने प्राइमरी गियर को जो वो स्टॉप करके जो है वो इसमें एक सेंट्रीफ्यूगल फिल्टर जो आता है उसे ओपन कर सकते हैं, उसका नट को, उसे भी इसी स्पैनर से जो है वो ओपन किया जाता है सेंट्रीफ्यूगल के नट को।
उसके बाद में एक ये tool आता है। ये बेसिकली हमारे जो टैपेट वाल्व्स रहते हैं, उनकी सेटिंग के लिए यूज़ होता है और इसमें ये एक स्क्वेयर खांचा बना रहता है, जिसमें हमारे टैपेट्स को जो टाइट या लूज़ किया जा सकता है। ये हर एक motorcycle में सेम ही tool जो यूज़ हो जाता है। और ये है एक feeler gauge, जो कि हमारे स्पार्क प्लग की गैप को या फिर हमारे जो टैपेट है उनकी क्लियरेंस को जो है वो, वाल्व क्लियरेंस को जो वो सेट करने में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा ये हमारे पास एक स्नैप रिंग है, जिसे हम स्नैप प्लायर बोल सकते हैं या आप इसे circlip pliers बोल सकते हैं, जो हमारी स्नैप रिंग्स होती हैं उन्हें ओपन करने के लिए और इन्हें लगाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। और अगर आपको इनमें से कोई भी special tool ख़रीदना होगा अपनी motorcycle के अकॉर्डिंग, तो मैं अलग अलग motorcycle के जो भी मुझे ऑनलाइन मिलेंगे, किसी भी motorcycle का हो, चाहे hero होंडा का हो, tvs का हो या bajaj का हो, तो मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में उन सभी का जो लिंक है वो दे दूँगा, चाहे वो एक किट में आए हो, चाहे इंडिविजुअल आपको अगर ख़रीदने हो, तो मैं उन सभी का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ऐसी ही आगे आने वाली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।